एक ऐसा फ़ार्मिंग है goat farming जिसके लिए सीधा आप जो चीज़ जिस जिस चीज़ को चाहिए उस चीज़ को हम सीधा खरीदते हैं और उसको काम चालू करते हैं। बाकी में ऐसा है कि हम बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना पड़ता है शुरुआत में चालू करने के लिए तो खर्चे बढ़ जाते हैं।
जी जी। नमस्कार किसान भाई और मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज हम आप लोगों को मिलाने वाले हैं एक किसान भाई से जो कि बकरी पालन करके अपना पूरा जीवन यापन कर रहे हैं और ये जो है वह ब्रीडर के साथ जो है वह क्रॉस है देसी का। तो इसका ग्रोथ किस तरह से है आप सामने देख पा रहे हैं और सर को इसका अनुभव कैसा लगा इसकी फार्मिंग को लेकर के, तो उसके बारे में हम अभी सर से डिटेल लेने वाले हैं। तो सबसे पहले सर हमारे सामने किसान भाइयों को जो है वह अपना परिचय देंगे।
मेरा नाम है धनीराम यादव, ग्राम गिधौरी, थाना बाराद्वार, जिला Janjgir champa.
जी जी। जी, तो अभी जो है इसकी पालन आप जो है कब से कर रहे हैं, बकरी पालन कब से कर रहे हैं, उसके बारे में बताएंगे आप।
ये बक, ये बकरी पालन मैं चार पाँच साल से कर रहा हूँ।
जी।
और ये जो बकरा है ये मेरे घर के ही मतलब बकरी का।
जी। ये इसको आपने शुरू से जो है बढ़ाया है पूरा अपना।
हाँ हाँ शुरू से इसको बढ़ाया हूँ।
जी। जी।
बड़ा बकरा मतलब लाया था, उसका क्रॉसिंग बकरी का ये बच्चा है और ये अभी वज़न में चालीस किलो लगभग आया है।
जी। जी जी। अभी आपके पास कितनी बकरे और बकरियां हैं अभी?
मेरे पास इक्कीस बकरी है, इक्कीस बकरी है और आठ बकरे हैं।
हाँ जी। जी। अपने किसान भाइयों को आप बताइए कि इसकी देख रेख आप किस तरह से कर रहे हैं उसके बारे में।
इसका रेख रेख बहुत अच्छी तरह से किया जा सकता है और करते भी हैं।
जी जी। तो इसमें
वो मतलब इसका रेख देख के लिए सलाह डॉक्टरों से मैं लेता हूँ ख़ास करके, और उनके माध्यम से भी अपना खुश हो अगर वो नहीं रहता है, मान लीजिए आस पास में, तो मैं अपना खुद इंजेक्शन लगा लेता हूँ।
जी जी। जी। करे तो चराही पे देते हैं या फिर खुद घर में ही इसको खिला रहे हैं, उसके बारे में बताएं।
नहीं नहीं, मैं खुद इसको मतलब चराने के लिए निकालता हूँ और हाँ मैं खुद जाता हूँ मैं चराने के लिए।
अच्छा, चराही पे जाते हैं। जी जी। तो दिन में कितने घंटे इसको बाहर रखते हैं उसमें?
मैं दिन में अब दिन भर में तो मान लीजिए छः घंटा तो रहता ही है बाहर में।
तो अभी आप घर से कुछ नहीं खिला रहे, पूरी चराही पे चल रही है।
हाँ, पूरा चराई पे चर रहा है।
जी जी। सर से हम जानकारी लेंगे कि इस ब्रीड के का किस तरह से रिस्पांस आ रहा है उसके बारे में। तो
नमस्कार सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार है और आप सभी का welcome है अतुल्य कृषि चैनल पे। तो अभी हम लोग का जो फार्म है the goat house करके फार्म है हमारा भी, जो यहाँ से बस दो किलोमीटर दूरी पे है, कचंदा के विलेज में है। और चांपा से चांपा रेलवे स्टेशन सिर्फ पच्चीस किलोमीटर दूरी पे है। आपको आने की मुश्किल से बीस से पच्चीस मिनट लगेगी। आप वहाँ हमारे फार्म के विजिट कर सकते हैं, जब भी चाहेंगे आपके बकरा उपलब्ध हम करवा देंगे। तो जो बकरा आप देख रहे हैं, ये बीटल जो अपना बीटल का जो बकरा होता है, वो जो देसी बकरी है उसके साथ ये पहला क्रॉस का बच्चा है। और इसकी आप क्वालिटी देखिए, इस बकरे का क्वालिटी में कोई कमी नहीं है। चालीस के जी का वेट पकड़ लिया ये, केवल ये बाहर चराई पर रहता है, फीडिंग पे घूमने जाता है। और ये किसान इनको स्वयं पालते हैं, इनका प्रॉपर टाइम फिक्सेशन होता है और इनका देख रेख करने में कोई कसर नहीं किया जा रहा है, बराबर अच्छे से देख रेख किया जा रहा है।
जी।
और ये जो किसान है ये काफ़ी मुनाफा भी कमा रहा है इससे।
तो जैसे आपको हम बकरा दिखा रहे थे, उसमें देखिए एक और देसी का जो बकरा है, आपको रिजल्ट दिखा रहे हैं। चार दांत का बच्चा है और दो दांत का बच्चा है। यहाँ से आप रिजल्ट समझ सकते हैं कितनी फ़र्क आती है।
जी।
अच्छे क्रॉस आप ब्रीड का बकरा लेंगे और उसे अपने देसी बकरी के आप क्रॉस करवाएंगे तो आपको रिजल्ट जो आपके सामने है, ये आपके सामने मैं खड़ा किया हूँ, चार दांत का बच्चा है, आप देखिए ये। और चार दांत के बच्चे में इतना ग्रोथ है, ये आराम से बीस से पच्चीस के जी के आसपास ऊपर पहुँच गया है, तीस के जी के आसपास में, और हमारा दस के जी प्लस उसके अंदर में, तो छोटा भी है हाइट में।
जी। जी। जी।
तो ये सब चीज़ें फ़र्क पड़ती है। अगर हम ब्रीड का बकरा क्रॉस करवाएंगे अपनी देसी बकरी के साथ में तो हमें ये फ़ायदा होता है कि ग्रोथ अच्छा मिलता है हमें, जिससे हमें मुनाफा भी अच्छा होता है।
जी।
तो ये इसीलिए हम किसानों को यही सजेस्ट करते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप अच्छे ब्रीड का बकरा खरीदिए, अपने बकरियों से क्रॉस करवाइए और उसका बच्चा लीजिए।
और इसमें जो है किसान भाई को काफ़ी मुनाफा, इनके पास एक एकड़ से भी कम खेत है, फिर भी ये सालाना की पूरी इनकम जो है वो कर पा रहे हैं। तो इससे घर भी उनका पूरा चल रहा है। तो इसी तरह अगर आप ब्रीड में आगे काम करते रहेंगे तो आपको जो है वह आमदनी लगातार बढ़ती हुई जाएगी। तो सर आप सामने किसान भाइयों को बताएंगे इस ब्रीड में क्या फ़ायदे आपको नज़र आए?
इस ब्रीड में क्या है, देसी बकरी और इसमें तो बहुत अंतर ही है, क्योंकि इसमें मतलब चालीस से पचास साठ सत्तर किलो वज़न मतलब इसका आता है।
जी। जी।
और अच्छा और मतलब इसका पालन किया जाए तो उससे और भी मतलब बढ़ सकता है।
जी।
बाकी मेरा साल भर का खर्चा मतलब बकरी से ही मतलब मैं चला लेता हूँ, बकरी पालन करके चला लेता हूँ मैं।
जी। ठीक है, धन्यवाद सर आपका। सर क्या कारण है कि जैसे इसका क्रॉस कराया गया अदर ब्रीड के साथ हमारी देसी बकरियों को, उसका कारण हम जानना चाहेंगे।
कारण ऐसा है कि हम जो देसी बकरियां पालते हैं उसमें होता क्या, एक्चुअली हम एक साल तक पालें उस बकरी को, उसका वेट आता है मुश्किल से बीस से पच्चीस के जी तक का, काफ़ी छोटा रहता है।
जी। जी। जी।
अभी क्या है कि हमने ब्रीडर अच्छा ब्रीड, ब्रीडर ब्रीड का ले लिया, उसका हमने देसी बकरी से क्रॉस कर दिया, दो से तीन बच्चे देती है। दूसरा चीज़ वेट अच्छा आता है, साल भर में किसान को मुनाफा अच्छा होता है, क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों में मिल जाती है।
जी। जी। जी।
इससे क्या है कि हम एक मार्जिन भी अच्छा कमा लेते हैं और आने वाले समय में जो क्रॉसिंग का जो ब्रीड का बकरा है उसका भी रिजल्ट हमारे पास आ जाता है।
जी।
तो एक कम खर्च में एक अच्छे क्वालिटी के बकरा, नस्ल, अच्छे नस्ल की बकरी बकरा हम तैयार कर लेते हैं, जिसके वजह से हम लोग ब्रीडिंग को फोकस कर हम किसान को ही सजेस्ट कर रहे हैं कि अच्छे ब्रीड का बकरा लाइए और अपने देसी बकरे के साथ क्रॉस करवाइए और उसका बच्चा लीजिए, जिससे आप कम खर्च में आप अच्छा ग्रोथ कर लेंगे।
जी। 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 जी।
पहले में क्या होता है कि आपको पचहत्तर परसेंट के आसपास रिजल्ट आएगा, धीरे तीसरे राउंड में जो थर्ड स्टेज पे जब आप क्रॉसिंग करवाएंगे उस बकरे का, आपको पूरा उस वेट का नस्ल मिल जाएगा।
जी जी।
तो इससे क्या है कि पैसा ही बच जाता है किसान का और कम खर्च में अपना फार्मिंग भी ग्रोथ कर लेता है।
हम्म। जी जी।
जी।
और इसमें जैसे देखिए इसकी रेजिस्टेंस पावर किस तरह से निकल कर आती है?
इसमें जो ग्रोथ का जो ग्रोथ जो हम लोग देख रहे हैं अभी देखिए, अभी इसका अगर आप कैमरे में दिखाएंगे तो अभी ये दो दांत का बच्चा है, चालीस के जी के वेट में है।
जी। जी।
आप समझ सकते हैं दो दांत का बच्चा जब चालीस के जी में होगा, जब ये चार दांत करेगा तो कितना वेट करेगा, अगर इसको आप ध्यान रखेंगे तो आराम से पचास के जी, साठ के जी, सत्तर के जी तक वेट कर, गेन कर लेगा बाकी ब्रीडर बकरियों की तरह।
जी। जी। जी जी।
तो हमें काफ़ी मुनाफा है इसमें, इसलिए हम लोग ये चीज़ को सलाह देते हैं किसानों को कि वो करें और इस सेक्टर में, इस फार्मिंग सेक्टर में, गोट फार्मिंग में आगे बढ़े।
जी। जी।
हमारा यही सजेशन है। जी।
जी।